आज के बुलेटिन में कई अहम खबरें हैं, तो आप आखिर तक इस वीडियो को जरूर देख लें। चलिए शुरू करते हैं आज की खबरों का सफर। और आज की पहली खबर है कि कंपनी रिलायंस जियो का दिसंबर की तीसरी तिमाही में मुनाफा 28 फीसदी बढ़कर 4,638 करोड़ रुपए हो गया। इस दौरान कंपनी की कामकाज से आय साल दर साल करीब 19 फीसदी बढ़कर बाईस हज़ार नौ सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए रही। रिलायंस इंडस्ट्री के चेयरमैन मुकेश अंबानी ने शुक्रवार को इन नतीजों का ऐलान किया। कंपनी ने तीसरी तिमाही में 70 लाख नए सब्सक्राइबर जोड़े हैं। इस वजह से कंपनी का एबिटा तिमाही दर तिमाही चार दशमलव पाँच दो फीसद बढ़कर बारह हजार नौ करोड़ रुपए पर पहुंच गया। उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय ने सोशल मीडिया इनफ्लुएंसर्स के लिए नई गाइडलाइन जारी की है। सरकार ने सोशल मीडिया पर विज्ञापन और अलग-अलग प्रकार के प्रोडक्ट के एंडोर्समेंट्स के संदर्भ में ये गाइडलाइन जारी की हैं। इन्फ्लुएंसर्स और सेलिब्रिटीज अब खुद के उपयोग किए गए प्रोडक्ट का ही विज्ञापन कर सकेंगे। हर फॉर्म और फॉर्मेट में मिसलीडिंग वाले विज्ञापन प्रतिबंधित होंगे। मंत्रालय ने कहा है कि गाइडलाइंस का उल्लंघन करने वालों पर 10 लाख का जुर्माना लगाया जाएगा। वहीं बार-बार नियमों का उल्लंघन करने वालों पर 50 लाख तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक SBI ने अपने सभी खाताधारकों के अकाउंट से एक सौ सैंतालीस रुपए की कटौती की है। अधिकांश SBI खाताधारक एक सौ सैंतालीस रुपए पचास पैसे की कटौती का मैसेज देखकर हैरान हैं। बैंक ने यह कटौती एटीएम कम डेबिट कार्ड के सालाना शुल्क के एवज में की है, इसलिए ग्राहकों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। सभी बैंक अपने ग्राहकों से डेबिट कार्ड का सालाना शुल्क वसूलते हैं। निजी क्षेत्र के बैंक इससे ज्यादा शुल्क लेते हैं। अर्थव्यवस्था में चुनौतियों के बीच कारपोरेट नौकरियों के बाजार से लगातार बुरी खबरें आ रही हैं। Google की पेरेंट कंपनी अल्फाबेट इंक ने अपने ग्लोबल वर्कफोर्स से करीब 12,000 कर्मचारियों की छंटनी का ऐलान किया है। इसके पहले मेटा प्लेटफॉर्म्स, ट्विटर और अमेजन भी बड़ी छंटनी कर चुके हैं। इधर भारतीय फूड डिलीवरी ऐप स्विगी ने भी 380 कर्मचारियों की छंटनी का ऐलान किया है। कंपनी के प्रवक्ता ने 20 जनवरी को बताया कि वेंचर फंडिंग मार्केट की मुश्किलों को देखते हुए बिजनेस को व्यवस्थित करने के लिए ये कदम उठाया गया है। स्विगी में कुल करीब 6000 कर्मचारी काम करते हैं। देश का विदेशी मुद्रा भंडार 5 महीने की ऊंचाई पर पहुंच गया है। 13 जनवरी को खत्म हफ्ते के दौरान विदेशी मुद्रा भंडार में 10 अरब डॉलर से ज्यादा की बढ़ोतरी हुई है और यह बढ़कर 572 अरब डॉलर तक पहुंच गया, जो पिछले साल अगस्त के बाद सबसे ऊपरी स्तर है। रिजर्व बैंक के पास रखे गोल्ड की कीमत बढ़ने और आरबीआई की तरफ से डॉलर की खरीद में हुई बढ़ोतरी से विदेशी मुद्रा भंडार में इजाफा हुआ है। विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़ोतरी से भारतीय करेंसी रुपए को सहारा मिल सकता है।